अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome to CourseEdx। आज हम नंबर सिस्टम में जो थर्ड मॉड्यूल डिस्कस कर रहे थे उसमें हमने एक पहली वेरिएशन को डिस्कस किया था जो कि क्या थी हमारे पास, Binary to Octal। इसमें हमने एक नॉर्मल वैल्यू के साथ डील करके देखा था और इस टेबल को पहले पहली वीडियो के अंदर हमने पॉपुलेट भी किया था पिछली वीडियो के अंदर, और इस टेबल के थ्रू हमने इन Binary को Octal में कन्वर्ट भी किया था, राइट। अब हमने क्या करना है, अब हम एक पॉइंट वैल्यू को डील करके देखते हैं कि एक पॉइंट वैल्यू को Binary से Octal के अंदर कैसे कन्वर्ट किया जाता है, राइट। तो इस वैल्यू को आप सबसे पहले तो नीचे लिख लें 101,011.110110, राइट। तो इस पॉइंट से आपसे आप, आपके पास चीज़ें काफ़ी ज़्यादा आसान होने लगेंगी। कैसे देखें, नॉर्मली तो हम क्या करते थे कि ऐसे तीन तीन के बिट्स बनाते थे। तीन तीन के बिट्स क्यों? क्योंकि Octal के अंदर आपको एक नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए मिनिमम तीन बिट्स की ज़रूरत होगी, राइट। तो तीन तीन के आप बिट्स बनाते थे और जहां पे आपको प्रॉब्लम होता था वहां आप जीरो लगा देते। लेट से अगर आपके पास यहाँ पे सिंगल वन रह गया तो आप यहाँ दो जीरो लगा दें, या एक नंबर है तो आप दो जीरो लगा दें यहाँ पे, राइट, ताकि आप इसकी Binary कंप्लीट कर सकें, यानी कि इस बिट को कंप्लीट कर सकें। लेकिन पॉइंट वैल्यू में हमने क्या करना है, पॉइंट वैल्यू में हमने कुछ ऐसे करना है। देखिए, जो वैल्यूज आपके पास पॉइंट से लेफ्ट साइड के ऊपर है उधर से आप यहां से ऐसे बिट बनाना शुरू करें, तीन का और तीन का बिट, राइट। और इसी तरह आपके पास जो राइट साइड के ऊपर वैल्यूज है उनका भी ऐसे बिट बनाना शुरू कर दें, ठीक है। जब आप बिट बना लें तो इसके नीचे आप सिंपल Binary पुट कर लें तो आपका नंबर इजीली कन्वर्ट हो गया, ठीक है। लेकिन समटाइम्स क्या होता है कि ये तीन तीन का पॉपुलेट नहीं हो पाता। लेट से अगर इधर एक जीरो हो रहा है या इधर एक वन ज्यादा है तो इसको आपने कैसे करना है, इसको आपने ऐसे करना है, अगर इधर एक जीरो है तो इसका बिट पूरा करने के लिए आप दो जीरो अपनी तरफ से लगाएंगे, ठीक है। इसी तरह अगर इधर एक वन है तो इसके आपने लेफ्ट साइड के ऊपर दो जीरो अलग से लगाने हैं ताकि ये बिट पूरा आपका कंप्लीट हो जाए। क्यों? क्योंकि अगर ये सिंगल नंबर होगा तो इसकी तो वैल्यू आपको यहां पे मिलेगी ही नहीं, राइट। तो इस वैल्यू को ढूंढने के लिए आप इसको कंप्लीट बिट बनाएंगे तब जाके ये आपको वैल्यू देगा, वरना ये आपको वैल्यू नहीं देगा, राइट। तो अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं। सिंपल सा प्रॉब्लम था ये, आपके पास जस्ट इतना ही प्रॉब्लम था। तो अब आप इस वैल्यूज को इनलिस्ट करना शुरू करें। आपके पास 100 किसकी Binary, आप टेबल में देखें 4 की Binary है, राइट। तो आप इसके नीचे 4 लिख दें, ठीक है। 110 आपके पास किसकी Binary है, 6 की Binary है, तो यहाँ पे 6 लिख दें, राइट। अब 001 है आपके पास, तो ये किसकी Binary है, 3 की Binary है, आप यहाँ 3 लिख दें। और 101 आपके पास किसकी Binary है, 5 की Binary है, तो 5 लिख दें। और इस वैल्यू को एज it is इसी तरह लिख लें 5364, और जिस जगह पे आपने पॉइंट लगाया था एग्जैक्ट उसी जगह पे इसको इनलिस्ट कर दें। तो ये नंबर आपका कन्वर्ट हो गया किसके अंदर, Octal के अंदर। और एक चीज आप और देखें, इसमें जो तमाम तर आपके पास वैल्यूज आ रही हैं वो बेस सेवन से ऊपर नहीं जा रही, यानी कि सेवन तक आपके पास Octal में मैक्सिमम वैल्यूज होंगी, सेवन से ऊपर आपके पास कोई वैल्यू रिजल्ट में नहीं आएगी। अगर आपके पास आ रही है तो it means आपने क्वेश्चन गलत सॉल्व किया है, राइट। तो आपने आंसर कैरी आउट करने के बाद ये जरूर चेक करना है कि आपके पास ये जो तमाम तर वैल्यूज आ रही है, चाहे पॉइंट से पहले है पॉइंट के बाद है, क्या वो सेवन से बड़ी तो नहीं है? क्योंकि आपके पास देखिए Octal में टोटल कितने नंबर्स हैं, जीरो से लेके सेवन तक आपके पास टोटल एट नंबर्स आते हैं, आप यहाँ पे काउंट कर सकते हैं, ठीक है। तो बेस सेवन से आपके पास कोई वैल्यू बड़ी ना है, क्योंकि आप किस में कन्वर्ट कर रहे हैं इसे, बेस एट यानी कि Octal में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। I hope so आपको ये क्लास पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास के अंदर हम हेक्साडेसिमल की कन्वर्जन्स पढ़ेंगे कि आपने Binary को हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट करना है। उसमें भी हम दो एग्जांपल्स को इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, एक नॉर्मल वैल्यू को और एक पॉइंट वैल्यू को। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हेक्साडेसिमल के टॉपिक के साथ मुलाकात करते हैं। स्टे ट्यून्ड, अल्लाह हाफिज़।